इसलिए आप अपने आहार में उबली हुई सब्जियों का सेवन जरूर करें। नंबर सिक्स में है सूरजमुखी के बीज। सूरजमुखी के बीज विटामिन ई का एक प्रमुख स्रोत है। सूरजमुखी के बीज में भरपूर मात्रा में विटामिन ई पाए जाने के कारण सूरजमुखी के बीजों का एक चौथाई कप 90.5 फीसदी विटामिन ई प्राप्त करने में सहायक होता है। इसके अलावा तिल और कद्दू के कच्चे बीजों में भी भरपूर मात्रा में विटामिन ई पाया जाता है। नंबर सेवन में है पालक। हरी सब्जियों का सेवन विटामिन ई की कमी को पूरा करने के लिए लाभदायक होता है। उन्हीं हरी सब्जियों में से एक पालक है जिसमें भरपूर मात्रा में विटामिन ई पाया जाता है। पालक का सेवन सब्जी, सूप, जूस और पराठे के रूप में कर सकते हैं। इसके अलावा इसे आप दाल के साथ बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। नंबर एट में है कीवी। कीवी में भी विटामिन ई की भरपूर मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा कीवी में कई प्रकार के पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जो अच्छी सेहत के लिए लाभदायक होते हैं। इसके लिए आप कीवी को छीलकर खा सकते हैं। इसके अलावा जूस, सलाद, स्मूदी और आइसक्रीम के रूप में इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, अब साथ ही हम विटामिन ई के स्वास्थ्य लाभों को जान लेते हैं। नंबर वन, हृदय स्वास्थ्य के लिए विटामिन ई फायदेमंद हो सकता है। विशेषज्ञों के अनुसार विटामिन ई का सेवन हृदय से जुड़े रोगों के जोखिम को कम करने में मदद कर सकता है। लेकिन हृदय के लिए विटामिन ई सप्लीमेंट लेने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। नंबर टू, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए विटामिन ई आपकी मदद कर सकता है। विटामिन ई वायरस और बैक्टीरियल से होने वाले संक्रमण से बचाव कर रोगी की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में सहायक होता है। इसलिए जो लोग अक्सर बीमार पड़ते हैं उन लोगों के लिए विटामिन ई फायदेमंद हो सकता है। नंबर थ्री, कैंसर से बचाव के लिए भी विटामिन ई आपकी मदद कर सकता है। विशेषज्ञों के अनुसार विटामिन ई में एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं जो शरीर में कैंसर कोशिकाओं को पनपने से रोकने और उनसे बचाव करने में सहायक होते हैं। इसलिए कहा जा सकता है कि कैंसर से बचाव के लिए विटामिन ई फायदेमंद हो सकता है। नंबर फोर, मानसिक स्वास्थ्य के लिए विटामिन ई लाभदायक हो सकता है। विशेषज्ञों के अनुसार शरीर में विटामिन ई की कमी मानसिक रोग होने की संभावना को बढ़ा देती है और शरीर में विटामिन ई की पर्याप्त मात्रा मानसिक तनाव को कम कर मानसिक रोगों की समस्या को कम करती है। इसलिए कहा जा सकता है कि मानसिक स्वास्थ्य के लिए विटामिन ई बेहद जरूरी है। नंबर फाइव, त्वचा को स्वस्थ और सुंदर बनाए रखने के लिए विटामिन ई प्रमुख घटक के रूप में कार्य करता है।
विटामिन ई में एंटी एजिंग ऑक्सीडेंट्स की भरपूर मात्रा पाई जाती है, जो त्वचा पर बढ़ती उम्र के असर को कम कर त्वचा को जवां बनाए रखने में सहायक होती है। इसके अलावा विटामिन ई क्लिंजर के रूप में कार्य करता है, जो त्वचा पर जमी गंदगी और मृत कोशिकाओं की सफाई करने में मदद करता है और त्वचा पर नमी को बनाए रखने में सहायक होता है। नंबर सिक्स, बालों के स्वास्थ्य के लिए भी विटामिन ई लाभदायक होता है। ये बालों को झड़ने से रोकता है और बालों को मजबूती प्रदान करने में सहायक होता है। इसके अलावा ये रुसी की समस्या को दूर कर बालों को बढ़ाने व चमक प्रदान करने में सहायक होता है। बालों के स्वास्थ्य के लिए आप विटामिन ई तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और लास्ट है नंबर सेवन, आंखों के स्वास्थ्य के लिए भी विटामिन ई के फायदे देखे गए हैं। विशेषज्ञों के अनुसार विटामिन ई नेत्र संबंधी विकार जैसे मोतियाबिंद और अन्य आंखों के जोखिम को कम कर सकता है। लेकिन आंखों के स्वास्थ्य के लिए विटामिन ई का सप्लीमेंट लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लें। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको लगता है कि इससे आपकी जानकारी भी बड़ी होगी तो इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.